कॉंग्रेस नेता नवजोद सिंग सिदू ने प्रेस कॉंफरेंस कर पीएम मोधी पर जम कर हमला बोला। सिदू ने मोधी पर हमला करने के चक्कर में अपनी सारी सीमाय लांग दी। अपनी एक उपलक्ति बता देगे मैं चौथी पार पांचमें बार आफमें बार पुछना हूं। अपनी एक उपलक्ति बता दें मोधी साहफ। क्योंकि आप भगवड़ें हो गए राष्ट्रबाद की शरण में चले गए हैं। मैं राष्ट्रबाद की शरण से ही आपको खीच के बार लागवा। मुझे यह बता दें कि अगर नोट बंदी मुता थी। और आप कहते हों कि नोट बंदी में आपने बहुत जबरदस्त कार्य किया है। और GST में आपने बहुत जबरदस्त कार्य किया है। तो आप उन मुद्दों पे इलेक्शन क्यों नहीं लगते हैं। आप उन मुद्दों का जिकर क्यों नहीं करते हैं। दोस्तों मैं छाती ठोक के सत्य को बजाता हूं और कहता हूं कि 90 फीसदी PSU सरकारी बैंक आज लुट गए बरबाद हो गए